Renderforest.com.
Welcome to all dear student, I Narendra Maurya. आज हम जो मशीन का चैप्टर पढ़ रहे थे उससे आगे बढ़ेंगे। कल हमने कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़े थे। आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे मशीन क्या होती है। आप सबको पता होगा मशीन क्या होती है। मशीन एक ऐसा डिवाइस होता है जिसका मेन काम क्या होता है, ह्यूमन एफर्ट को कम करना। मतलब जो मानव द्वारा जो एफर्ट लगाए जाते हैं, बल लगाए जाते हैं, उस बल को कम करके उस काम को सरल बनाना। किसका काम होता है? मशीन का काम होता है। जैसे एग्जाम्पल के ले लें अगर कैंची, कैंची क्या एक तरह की मशीन ही तो है। कैंची से हम क्या करते हैं, किसी भी वस्तु को काट सकते हैं इजीली तरीके से और एक्यूरेसी के साथ, एक्यूरेसी के साथ उसे काट सकते हैं इजी तरीके से। अगर उसी को और हम हाथ से काटते चाहें तो हाथ से भी काट सकते हैं, लेकिन बहुत ताकत लगानी पड़ेगी। तो इतना ताकत क्यों लगाएँ? तो उसके लिए हम यूज़ करें एक मशीन, जिसे हम कहते हैं कैंची। तो कैंची के एक तरह का डिवाइस है, मशीन है, जिसका हम यूज़ क्यों करते हैं? ह्यूमन एफर्ट को कम करने के लिए और ज़्यादा एक्यूरेसी प्राप्त करने के लिए मशीन का हम यूज़ करते हैं। ठीक है, तो हम सबसे पहले इसमें पढ़ेंगे, आज आज पढ़ेंगे मशीन का नियम। मोस्ट इंपॉर्टेंट है मशीन का नियम। तो स्टार्ट करते हैं, मशीन का नियम क्या होता है। तो आप जैसे कि डायग्राम में देख रहे हैं, यहाँ पे एक डायग्राम बना हुआ है। मशीन का नियम क्या बताता है, सबसे पहले हम ये देखते हैं। मशीन का नियम, LAW OF MACHINE हमें इससे ये कहता है, अगर मान लो आपको कोई भार डब्लू है, उस लोड को क्या करना है, प्रयास पी लगाकर, मतलब किसी भी डब्लू भार को आपको, मान लो कोई आपने एक लीवर ले लिया, लीवर ले लिया, ठीक है, इधर कोई भार लगाए डब्लू, उस डब्लू भार को ऊपर लिफ्ट करना है, ऊपर की तरफ लिफ्ट करना है, और यहाँ पे प्रयास लगाया आपने नीचे की तरफ, नीचे की तरफ आपने प्रयास लगाया और डब्लू भार को ऊपर ले आना है। तो आपको कितना प्रयास लगाना होगा कितने भार को उठाने के लिए, ऐसा कोई फॉर्मूला तो होना चाहिए आपके पास कि अगर मान लो कोई बहुत बड़ा वेट है, मान लो कोई ट्रक बना हुआ है, ट्रक पूरा तैयार है, उस ट्रक को आपको अनलोड या लोडिंग करना है, या आपने देखा होगा जो गाड़ियाँ होती हैं फोर व्हीलर, फोर व्हीलर होती हैं, उनके पहला पूरा ढांचा बना बनता है, उस ढांचे को एक जगह से दूसरी जगह उठा कर रखते हैं। इस तरह बड़े बड़े मशीन के जो पार्ट्स होते हैं, ट्रेन के डिब्बे होते हैं, उन डिब्बे को क्या करेंगे, एक जगह से उठा के दूसरी जगह लाएँगे। तो आपको पता होना चाहिए कि कितना भार, कितना भार उठाने के लिए कितना प्रयास लगाना पड़ेगा। उसी प्रोसेस को करने के लिए आप कितना प्रयास लगाने के लिए किस डिवाइस का आप यूज़ कर सकते हो, आपको आप ये देख सकते हो। फिर तो आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि कितना भार को उठाने के लिए कितना प्रयास लगाना है। तो उसके लिए एक फॉर्मूला है जिसे हम कहते हैं P equal to M W plus C. ये कैसे आता है पढ़ते हैं। किस मशीन का नियम हमें यही बताता है। इस फॉर्मूले के जरिए हमसे रिलेशन शो करता है किसके बीच में, प्रयास तथा भार के बीच में, मतलब कितने भार उठाने के लिए कितना प्रयास लगाया जाए, उसके लिए एक रिलेशन दे दिया है जिसे हम कहते हैं मशीन का नियम। अगर बात करें हम कोई भी आपको भार उठाना है, उस भार को उठाने के लिए सबसे पहले आपको कुछ एनर्जी खत्म हो जाती है, सिर्फ उस एनर्जी के बराबर आने तक।
आपको पता अगर मान लो डब्ल्यू बार उठाना है तो सबसे पहले तो आपको इतना पता होगा कि अगर डब्ल्यू बाहर उठाना है तो आपको हमेशा इसके जो भी इसका भार है उसके अपोजिट में इतना एक बल लगाना पड़ेगा जो इसके बल से ज़्यादा ही हो, तभी तो ये मूव करेगा। तो किसी भी जैसे साइकिल ले लिया आपने, साइकिल पर अगर मान लो बहुत कम फोर्स लगा के आपने स्टार्ट करा तो साइकिल स्टार्ट नहीं होगी, लेकिन आपने ऊर्जा तो लगाई, एनर्जी तो दी उसे, लेकिन वो स्टार्ट नहीं हुई। क्यों? क्योंकि उसके अंदर जो घर्षण है समय, तो घर्षण से आपने क्या लगाया, कम एनर्जी लगाई है। आपको इतनी एनर्जी लगानी पड़ेगी, सबसे पहले वो एनर्जी लगानी पड़ेगी जो घर्षण को खत्म कर दे, फिर आपकी साइकिल स्टार्ट होगी। तो उसी तरह से जब भी किसी वेट को हम लिफ्ट करते हैं तो सबसे पहले उस हमारी कुछ एनर्जी सिर्फ उसके घर्षण को खत्म करने में ही खर्च हो जाती है। यह हमने एक डायग्राम बना लिया, एक्स अक्ष में बाहर को डिनोट करा है, वाई अक्ष में प्रयास को डिनोट करा है। अब मान लिया हमने क्या करा, हमने कुछ प्रयास लगाए, ऊपर तरफ जाएंगे तो प्रयास का मान बढ़ रहा है, इधर तरफ जाएंगे बाहर का मान बढ़ रहा है, तो ऊपर तरफ हम गए, हमने मान लिया किसी वेट को उठाना है, उस वेट को उठाने के लिए हमने मान लिया कुछ हमें घर्षण बल को खत्म करने के लिए हमने कुछ बल लगाया, मान लो यहाँ तक हमने कोई बल लगाया, ठीक है, यहाँ तक हमारी एनर्जी कहाँ खत्म हो गई, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ घर्षण को खत्म करने में ही खत्म हो गई। मतलब हमने कुछ बल लगा दिया लेकिन कुछ भी वेट लिफ्ट नहीं हो पाया अभी तक। अभी तक तो सिर्फ क्या हुआ, घर्षण को खत्म कर पाए। फिर उसके बाद जैसे जैसे आप क्या करेंगे, बल के मान बढ़ाते आएंगे, फिर बॉडी आपकी हल्की हल्की मूव होती आएगी। जैसे आप बल का मान बढ़ाएंगे, पी का मान बढ़ाएंगे, वैसे आपका बाहर ऊपर की तरह लिफ्ट होते जाएगा। तो हम कह सकते हैं उसी तरह से हमने एक रिलेशन शो कर लिया कि पी का मान बढ़ाते गए बढ़ाते गए और डब्ल्यू का मान हमने देखा कितना ऊपर जा रहा है, उसके बीच में एक रिलेशन हमने शो कर दिया, उससे हमें एक ग्राफ प्राप्त हो गया। इस ग्राफ को हम कहते हैं पी डब्ल्यू ग्राफ, क्योंकि ये क्या है, पी बल और डब्ल्यू क्या है, बाहर के बीच का ग्राफ है, तो पी डब्ल्यू ग्राफ। और यहाँ से यहाँ तक क्या हुआ, सिर्फ घर्षण में हमारी एनर्जी खत्म हो गई। तो हमारी टोटल बल कितना लगाना पड़ेगा, टोटल बल होगा हमारा, टोटल जो प्रयास होगा हमारा वो कितना होगा, एम, एम क्या यहाँ पे ढलान है, क्यों किसी ढलान पर कोई वस्तु जब किसी ढलान पर होगी तो उसका भी हम किसी वस्तु को जब ढलान पे फोर्स लगाते हैं तो उस समय जो दाब हमारा बल, जो हमारा बल होगा उस पर भी डिपेंड करेगा। अगर मान लो कोई वस्तु ढलान पर है तो उस समय क्या लगाना पड़ता है हमें, अगर ऊपर से नीचे तरफ आ रहे हैं तो कम बल लगाना पड़ता है, समझ रहे हैं आप, और नीचे से ऊपर जा रहे हैं तब भी कम बल लगाना पड़ता है। अगर कोई चीज़ ढलान पे, अगर बिल्कुल क्या है वर्टिकल है तो ज़्यादा बल लगाना पड़ता है, वो नीचे से ऊपर ले आ रहा, तो हमारा एक फॉर्मूला बन जाएगा P equal to M W plus C. C क्या है यहाँ पे, घर्षण हानि है। एम क्या है यहाँ पे, जो स्लोप आ रहा है स्लोप, एम का मान क्या रखते हैं, एम इक्वल टू क्या हो गया, टेन अल्फा। एम का मान क्या है, टेन अल्फा के बराबर है, M equal to tan alpha. W क्या है बाहर, सी क्या घर्षण कांस्टेंट। तो आपको याद रखना P equal to M W plus C होता है। सी यहाँ पे क्या होता है, घर्षण कांस्टेंट होता है, सी घर्षण कांस्टेंट। एम क्या होता है यहाँ पे, ढाल होता है हमारा, एम का मान होता है टेन अल्फा के बराबर, डब्ल्यू क्या होता है बाहर।